आज हम बनाएंगे इंस्टेंट चिप्स या होट चिप्स जिसके लिए हमने आलू लिये हैं कटर लिया हैं और तेल फ्राइ करने के लिए अब हम आलो की सलाइस बनाएंगे इकटर की सायता से इनको हम लंबा लंबा ही सलाइस करेंगे यह हमने सलाइस बना लिये हैं अब हम इनको कपड़े पर फैला लिए अब पर पर फैलेने और इसका वेशन्स कोके कपड़े से ही हम सोख लेएंगे यह हमने सलाइस बना लियाख इनका हम म।श्चर एक दम से साफ कर देंगे कपड़े से और फिर हम इनको फ्राइ करेंगे इस तरह से अमस्कों पर यह दूपटे को दाल देंगे और इसस मौचर हम निकाल लेंगे अब ये मौचर इसका सूक चुका है अब हम इनको फ्राइ करेंगे एक-एक करके अब हो चुका है तेल को हम हाई नहीं रखें मेडियम फलेम पे रखेंगे और अब हम एक-एक करके हम ये अलू की स्लाइस डालेंगे बहुत द्यादा मेड़ दालेंगे टोरा-चोरा थाल के ये हम ये को प्राइ करेंगे अलके देए ये इनको फ्राइके निको फ्राइके जिप्स बनके तयार हो चुके हैं, हम इनको भहूद तेज गलर यह करेंगे, अब हम इनको निकाल लएते हैं, और बाके भी इसी तरह से हम फ्राई कर लेंगे, यह दिविल्कुल एकद Shaun हो चुके हैं, करारे krispye और करँची हो चुके हैं, यह हमारी चिप्स बन के तयार हो चुके हैं, बहुत ही क्रिस्पी करंची है, यह हमने चिप्स होना नाम के आलू से पनाई हैं, जो कि खाने में बहुत ही अच्छी लगती हैं, और इसको हम सौस के साथ सरू करेंगे, अगर आपको यह रैसिपी अच्छी लगे, तो इसको